दोस्तों, Indian Post ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग द्वारा बम्पर भर्ती निकल के आई है। आपको बता दूं कि डाक विभाग द्वारा इस बार 2023 में कुल चालीस हज़ार आठ सौ नवासी वैकेंसी आई हुई है।
तो
तो आज हम इसी भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं कि इसमें योग्यता क्या होनी चाहिए, इसमें भर्ती प्रक्रिया है, फॉर्म कैसे भरना है, सैलरी क्या मिलेगी, कौन कौन से पोस्ट इसमें निकाले गए हैं और सबसे इसमें सावधानी वाली जो बात है कि आपको फॉर्म भरते समय कौन सी गलतियां नहीं करनी है, इन्हीं सब के बारे में बात करने वाले हैं।
तो
वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको सभी जानकारी मिल सकती है। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कोई भी अगर अपडेट आता है तो आपको वो अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वैकेंसी के बारे में। आप देख सकते हैं इसमें लिखा गया Indian post GDS requirement 2023 और ये जो पोस्ट डेट है वो 27 जनवरी 2023 को निकाल दी गई है। अब सबसे नीचे आएंगे और देखेंगे इसमें कि इसमें जो एप्लीकेशन है वो सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है, जो लास्ट डेट है वो सोलह दो दो हज़ार तेईस तक इसमें रखा गया है। इसकी फीस की बात कर ले तो जनरल ओबीसी का सौ रुपया जो फीस रखा गया है और एस सी, एस टी और जो भी पी एच है यानी कि फिजिकल हैंडीकैप है उन्हें जीरो रुपीज़ देना होगा और जो ऑल कैटेगरी फीमेल है उनको भी जीरो रुपये इसमें पे करने होंगे। अब इसमें जो टोटल वैकेंसी है उसकी बात कर लेते हैं। टोटल जो वैकेंसी आप देख सकते हैं चालीस हज़ार आठ सौ नवासी जो पोस्ट है इसमें निकाली गई है। इसमें जो एज रखा गया है वो मिनिमम एज 18 इयर्स रखा गया है और जो मैक्सिमम एज है वो 40 इयर्स तक रखा गया है। नीचे आप आएंगे तो योग्यता के बारे में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया गया है साफ साफ कि class tenth high school with mathematics and English subject, यानी कि अगर आप हाई स्कूल पास हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ साथ जो आपका सब्जेक्ट है यानी कि हाई स्कूल में जो भी आपका सब्जेक्ट दिया गया है उसमें मैथ और इंग्लिश इसमें अनिवार्य किया गया है। अब बात कर लेते हैं इसके भर्ती प्रक्रिया के बारे में। तो आपको इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में बता दूं तो इसमें साफ-साफ मेंशन किया गया है कि अगर आप हाई स्कूल पास हैं तो इस फॉर्म को भर सकते हैं और जो आपकी भर्ती होगी वो क्लास टेंथ की जो आपकी परसेंटेज है यानी कि जो भी आपके मार्क्स आए हुए हैं उस हिसाब से जो आपका परसेंटेज है उस परसेंटेज पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद इसमें बता दूं तो इसमें तीन तरह का जो पोस्ट है वो निकाला गया है। एक है बीपीएम का पोस्ट, एक एबीपीएम का पोस्ट और एक डाक सेवक का। तो बीपीएम का पोस्ट का मतलब ये होता है कि ब्रांच पोस्ट मास्टर होता है। उसके बाद एबीपीएम का मतलब होता है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और एक होता है डाक सेवक। अब बीपीएम का जो काम होता है वो हेड होता है एक पोस्ट ऑफिस का, यानी कि आपको एक पोस्ट ऑफिस दे दिया जाएगा, आप वहाँ के हेड रहेंगे और जो भी चीज़ डाक द्वारा जो भी चीज़ संचालित की जाती है, जो फीडिंग किया जाता है, जो भी चीज़ उसमें डेटा एनालिसिस किया जाता है वो सभी काम बीपीएम के द्वारा होता है। और उसके बाद जो भी काम में जैसे कहीं भेजना या कोई भी चीज़ ईमेल करना या उसको इकट्ठा करना, वो सारे काम असिस्टेंट जो ब्रांच पोस्ट मास्टर होते हैं उन्हें दे दिया जाता है। और जो डाक सेवक होते हैं भी डेटा और जितना भी ईमेल उसमें दिया गया रहता है उस हिसाब से वो एक एक कर क्राइटेरिया वाइज वो एक एक जगह पे पहुंचाना होता है उनको। तो ये जो काम होता है वो डाक सेवक का होता है। अब बात कर लेते हैं कि इनकी सैलरी क्या रहने वाली है। तो आपको बता दूं कि जो बीपीएम की सैलरी है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है कि जो बीपीएम की सैलरी है वो बारह हज़ार रुपये रहेगा और हाईएस्ट है उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये तक ये होगा। और जो एबीपीएम और डाक सेवक की जो सैलरी है वो दस हज़ार रुपये रहने वाली है और हाईएस्ट चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये ये जाएगा। तो यही जो सैलरी है इसमें रखा गया है। अब बात कर लेते हैं कि आपको फॉर्म भरते समय क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी आप फॉर्म भरें तो इसका जो नोटिफिकेशन है उसे अच्छे तरीके से पढ़ लें कि उसमें क्या-क्या दिया गया है, तभी आप संपूर्ण जानकारी जान सकते हैं। फिर भी मैं आपको बता दूं कि जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो अगर हाई स्कूल अगर पास किए हुए हैं तो आप देख लीजिए कि उसमें आप मैथमेटिक्स और इंग्लिश दोनों सब्जेक्ट आपका इन्वॉल्व है या नहीं है। इसमें एक और भी बहुत बड़ी चीज़ है जिसे आपको नोटिस कर लेना चाहिए। ये पीडीएफ आप देख सकते हैं जिसमें एक सीरियल नंबर दिया गया है, उसके बाद सर्किल दिया गया है, फिर लैंग्वेज नेम दिया गया है, फिर जो आपकी कैटेगरी है वो दिया गया है, मतलब कि जो आंध्र प्रदेश है उसके आगे जो लैंग्वेज है तेलुगु दिया गया है। फिर इसमें दिया गया है अनरिजर्व में एक हज़ार एक सौ इकतीस सीट है, ओबीसी में चार सौ तिरासी है, एससी में दो सौ अंठानवे है, एसटी में एक सौ अंठावन है। मतलब इस तरीके से जो आपकी सीटें वो दी गई है। तो इसमें यहाँ पे ये देखने लायक है कि अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि उस जो राज्य है उस राज्य का जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए। यानी कि अगर आप किसी फॉर्म को आंध्र प्रदेश से भरते हैं तो आपको तेलुगु आनी चाहिए, तभी आप उस फॉर्म को फिलअप करिएगा। तो आपको वहाँ पे बुलाया जाएगा, अगर आपसे वो भाषा बोलने के लिए बोला जाएगा, अगर आपको नहीं आता है तो आपको तुरंत वहाँ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके नीचे आप देख सकते हैं असम है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है। यानी कि मान लीजिए यहाँ पे एक बिहार है तो बिहार में अगर आपको हिंदी भाषा आता है तो आप बिहार में इस फॉर्म को ऑनलाइन कर सकते हैं। मतलब आप किसी भी राज्य से हैं तो आप किसी भी राज्य के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बस आपको लोकल लैंग्वेज जो है वो आनी चाहिए, यही बात को आपको ध्यान देना है। उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ लास्ट में बताना चाहता हूँ कि जब आप पोस्ट प्रेफरेंस भरेंगे तो उसमें आपको सावधानी पूर्वक जो आपका पोस्ट प्रेफरेंस है वो आपको भरना है। जब भी आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको वहाँ पे जो फुल डिटेल्स है वैकेंसी के वहाँ दिखाई देगी कि बीपीएम का कितना खाली है, कौन सा रिजर्व कैटेगरी है, जैसे एससी है तो अगर आप एससी का होंगे तो एससी में भरिएगा, ओबीसी का होंगे तो ओबीसी में भरिएगा, और आप जनरल का है तो जनरल में भरिएगा। तो इस प्रकार से आप फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको इस वीडियो के माध्यम से जो भी जानकारी है आपको मिल गई होगी। जितने भी जानकारी थी मैंने आपको अपडेट कर दिया है। दोस्तों अगर आप वीडियो लास्ट तक देखें और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई एक लाइक तो जरूर कर दीजिएगा, और एक चीज़ और, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कोई भी अगर अपडेट होता है तो आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार।